जय हिंद दोस्तों, welcome to Jyotirmay. दोस्तों आज हम स्वागत करेंगे हमारे आदरणीय omkar chaudhary सर का। सर बहुत बहुत शुक्रिया, आज आपने टाइम दिया हमारे चैनल पर। Thank you sir.
आपको भी नमस्कार, सभी दर्शकों को भी मेरा नमस्कार।
Thank you sir. Sir मेरा क्वेश्चन जो आज का टॉपिक है या आज का टॉपिक जो मैं डिस्कस करना चाहता हूं वो एक इस तरीके के नैरेटिव वॉर का है जिसमें बीजेपी नो डाउट, मैं अब शब्दावली चुन, अ, नहीं चुन पा रहा कि क्या कौन से शब्द का इस्तेमाल करूं, हार गई, जीत गई, मतलब एक ऐसा था कि वही कि निन्यानवे नंबर लाने वाला अस्सी परसेंट नंबर ले आया, या यूँ कहें डिस्टिंक्शन तो अभी भी है और बाकी सबको मिला के इतने नंबर नहीं आए जितने इसके आ गए। और दो सौ चालीस लाने के बाद बस बीजेपी अपने आप को हारा हुआ कहो या डीमोरलाइज कहो, इसलिए फील कर रही है कि चार सौ पार का नारा था, तीन सौ पार भी नहीं हो पाए। और जिस कांग्रेस के ऊपर मैंने भी क्वेश्चन, मतलब एक वीडियो बनाया था कि अब की बार चालीस पार का नारा लगाएँ या ना लगाएँ, वो निन्यानवे नंबर ले आए। यानी एक तो एक्सपेक्टेशन से, उम्मीद से बहुत ज्यादा मिल गए और दूसरे को उम्मीद से बहुत कम मिले। लेकिन अभी भी जो सरकार में उसका इतना जबरदस्त अपना दबदबा है, ताकत है कि उसके सामने दूसरा कोई खड़ा भी नहीं हो पा रहा, सारे मिलकर भी उनके सामने खड़े नहीं हो पा रहे और सारे सब सारे गणित उनके पक्ष में, सब कुछ उनके पक्ष में। लेकिन विपक्ष नैरेटिव वॉर में तो जीता, इसमें कोई दो राय है ही नहीं। एक नैरेटिव जो चलाया डिक्टेटरशिप से लेकर हर चीज का, उसमें उस एक सक्सेस मिली और बहुत सारे वोट छिटके। लेकिन हम डिक्टेटर, रिजर्वेशन, कॉन्स्टिट्यूशन, इन सारी डिस्कशंस में एक छोटा सा शगुफा केजरीवाल वाला भूल गए। केजरीवाल इलेक्शन कैंपेन में एक दावा कर रहा था लगातार कि अमित शाह और मोदी दोबारा आएँगे और मोदी अगले साल रिटायर होके अमित शाह को प्रधानमंत्री बनाएँगे और यूपी से योगी को भगाएँगे। पॉसिबली मुझे उस टाइम पर ऐसा ही लगा कि शगुफा है, लेकिन मुझे इतना जरूर था कि इनके दिलों में कहीं ना कहीं एक दरार डालने की कोशिश की जा रही है। अब वो दरार पड़ी नहीं पड़ी वो एक अलग मैटर है, क्योंकि योगी जी जो हैं वो जब शपथ ग्रहण समारोह में बैठे हुए थे तो उनके चेहरे से साफ झलक रहा था कि वो हार से परेशान हैं, दुखी हैं और ऐसा लग रहा है जैसे मोदी जी की सीटें कम नहीं हुई, उनकी सीटें कम हो गई। वो बहुत दुखी नजर आ रहे थे और चेहरे के ऊपर जो एक चिंता थी वो साफ नजर आ रही थी। अब ऐसी परिस्थितियों में जो विपक्ष है वो लगातार, जैसे बहुत सारे यूट्यूब चैनल्स भी हैं, पुराने पत्रकार भी हैं जो कि कहीं ना कहीं एक विरोधी विचारधारा को समर्थन देते हैं, नाम मैं उनमें से किसी का नहीं लेना चाहूँगा, और एक न्यूज़ चैनल के ऊपर लगातार डिस, डिस्कशन चल रहा है कि मोदी जी का यूपी से सुपड़ा साफ़ हो गया। अवध का नाम लेकर, प्रयागराज का नाम लेकर और उसके बाद क्या नाम है चित्रकूट का नाम लेकर और न जाने कौन कौन सी सीटों का नाम लेकर के जितनी भी इनकी धार्मिक आस्थाओं से जुड़ी हुई सीटें थी, सब पे तो बीजेपी हार चुकी है। और योगी जी जो है, वो पन्ना फाड़ चुके हैं, उनसे मतलब वो दो घंटे, कई घंटे तक बाहर बैठे रहे, अंदर सीनियर्स की मीटिंग चलती रही, बाहर आके योगी जी को पर्चा पकड़ा दिया गया कि ये देखो और जाके ये इलेक्शन लड़ेंगे। योगी जी ने विरोध किया तो उनको साफ़ हड़का दिया गया कि यही लोग इलेक्शन लड़ेंगे। इस तरीके का एक नैरेटिव सेट किया जा रहा है कि एक क्लियर डिफरेंस क्रिएट हो चुका है दिल्ली के अंदर मोदी और योगी के बीच में। यानी यूपी में योगी और मोदी, और उसके बाद एक वो फ़ोटो दिखाई जा, फ़ोटो का डिस्कशन हो रहा है कि मोदी जी अपनी गाड़ी में बैठे हुए हैं, वो चल, गाड़ी चल रही है, योगी जी बाहर चल रहे हैं और बाकायदा उन्हें चौकीदार या फिर वॉचमैन के संज्ञा दी गई। उसके बाद मोदी जी को उनके कंधे पे हाथ रखने की जो फ़ोटो है उसके बारे में। सर, एक नैरेटिव, मैं बार बार कह रहा हूँ, एक नैरेटिव ऐसा सेट किया गया कि ऐसा लग रहा है कि दोनों के बीच में डिफरेंस है। अब ये शुरू से चल रहा है, बाद में है, क्योंकि योगी जी जब आए, मुझे तब भी याद है कि ऐसा लगा कि जैसे योगी जी बाय चॉइस नहीं आए, बाय फोर्स आए हैं, कि उन्होंने इतना प्रेशर क्रिएट कर दिया कि पूर्वांचल के सारे वोट मैं विधायकों को छीन लूँगा, पार्टी स्प्लिट हो जाएगी एक्स वाई जेड। सर, ये नैरेटिव है क्या? इसमें कितनी सच्चाई है? सबसे पहले तो ये क्या है, कितनी सच्चाई है, ऑब्जेक्टिव क्या है? सर
देखिए साहब, सबसे पहले तो हमें ये समझना पड़ेगा कि योगी आदित्यनाथ जो हैं, वो किस चीज़ का नाम है। योगी आदित्यनाथ की जो लोकप्रियता है, जो स्वीकार्यता है, वो केवल उत्तर प्रदेश तक सीमित नहीं है। योगी आदित्यनाथ को अलग-अलग विधानसभा चुनाव में उत्तर प्रदेश के बाहर के राज्यों में भी बुलाया गया है चुनाव प्रचार के लिए। और लोकसभा चुनाव में भी वो केवल उत्तर प्रदेश तक सीमित नहीं रहे। उनको बहुत सारे राज्यों में बुलाया गया, उनकी ज़रूरत महसूस की गई कि साहब आप आ जाइए और इन इन क्षेत्रों में आकर के चुनाव प्रचार करिए। आप एक बार आ जाइए बस, इतना ही काफ़ी है। अब आते हैं आपने जहाँ से शुरुआत की थी कि साहब जिनकी 99 सीटें आई हैं, वो तो छलांग मार रहे हैं, किलकारियाँ भर रहे हैं, वी का चिन्ह बना करके खड़गे साहब, राहुल गांधी, सोनिया गांधी, प्रियंका वाड्रा चित्र खिंचवा रहे हैं, मीडिया में जारी करवा रहे हैं। इनकी जो मीडिया सेल की प्रभारी हैं, वो ऐसे मुक्का तान करके चिन्ह बनाती हुए मीडिया सेल में घुसती हैं कि जैसे राहुल गांधी बस प्रधानमंत्री पद की ओथ लेने वाले हैं। मेरे विचार से तो 2014 में भी कांग्रेस जीती थी, जब 44 सीटों पर सिमट गई थी। ये तो हमारी कुछ संवैधानिक खामियाँ हैं, कुछ ईवीएम की गड़बड़ झाले हैं, कुछ चुनाव आयोग की बेशर्मी है, कुछ संविधान बनाने वालों की गड़बड़ियाँ हैं कि वो ये लिख करके नहीं गए संविधान में कि हारने के बाद भी कांग्रेस का ही प्रधानमंत्री बनेगा और कांग्रेस में भी नेहरू गांधी परिवार का ही कोई चश्मो चिराग तय करेगा कि कौन प्रधानमंत्री बने इस देश का। ये एक्चुअल में हमारे संविधान की खामियाँ हैं। फिर 2019 में जब इनकी बावन सीटें आई, तब भी इनके साथ अत्याचार हुआ, अन्याय हुआ, अनजस्टिस हुआ, इनको फिर प्रधानमंत्री बनाया गया। अजी प्रधानमंत्री तो छोड़िए आप, 2014 की तरह इनको नेता प्रतिपक्ष का पद भी नहीं दिया गया। मतलब ये अनजस्टिस इनके साथ 2014 में भी हुआ, 2019 में भी हुआ। और अब देखिए 2024 में नरेंद्र मोदी तो दो सौ तिरानवे या 303 सीटें लेकर के एनडीए की, वो तो चुनाव हार गए। उनको तो कोई नैतिक अधिकार है ही नहीं प्रधानमंत्री की शपथ लेने का। और जिनकी 99 आई और एक घट गई उनकी वायनाड वाली 98 रह गई, वो अपने आप को ये वी का पोजीशन दिखा करके अपने को जीता हुआ साबित कर रहे हैं और पूरी दुनिया में शोर मचा रहे हैं कि हम तो जीत गए और नरेंद्र मोदी हार गए। नरेंद्र मोदी को ये लोग बेशर्मी के साथ एक तिहाई प्रधानमंत्री बता रहे हैं। ये मतलब किस-किस तरह के शब्दों का प्रयोग कर रहे हैं, जिनकी तीन बार की भी सीटें जोड़ करके 240 नहीं होती हैं, 200 पार भी नहीं होती हैं, उनकी बेशर्मी देखिए और उनका दुस्साहस देखिए जो तीसरी बार देश की जनता के द्वारा ठुकराए गए हैं। वो कह रहे हैं कि हम तो जीत गए साहब, निन्यानवे सीटें जीत करके, अट्ठानवे सीटें जीत करके, और जो 303 सीटें लेकर के तीसरी बार देश के प्रधानमंत्री बने गए हैं वो चुनाव हार गए हैं। तो ये तो ये नैरेटिव चलाने वाले लोग कहाँ से दिशा निर्देश पाते हैं और फिर अपना कंटेंट तैयार करते हैं और अपनी जिरहबाजी के लिए कैसे-कैसे चेहरों को बुलाते हैं या जोड़ते हैं अपने साथ, और वो सारे के सारे जो एजेंडाधारी सो कॉल्ड पत्रकार, मैं तो उनको पत्रकार भी नहीं मानता, आप मानते होंगे, आ, मैं नहीं मानता उनको पत्रकार। ये ये हरिमोहन जी, ये सब के सब किसी एक सेंटर से दिशा निर्देश प्राप्त करने के बाद इस तरह की जाहिली दिखाते हैं, बेशर्मी दिखाते हैं कि आप लगातार थप्पड़ खा रहे हैं, लगातार ठुकराए जा रहे हैं देश की जनता के द्वारा, और इसके बाद भी आप इस तरह का नैरेटिव क्रिएट कर रहे हैं, इस तरह के झूठ फैला रहे हैं कि योगी आदित्यनाथ बाहर बैठे रहे, उनको एक पर्चा थमा दिया गया, ये नहीं, पर्चा ही क्यों थमाया गया उनको? उनको तो कह दिया जाता भाई आप बाहर बैठे क्यों हैं, आप तो जाइए लखनऊ जाकर के अपने घर में आराम करिए, आपको यहाँ आने की ज़रूरत ही क्या है। और ये आज का माहौल ये है कि किसी को प्रिंट आउट निकाल करके उसके हाथ में थमाया जाता है। हमारे और आपके पास भी एक व्हाट्सएप मैसेज आ जाता है या ईमेल से जो है कोई लिस्ट आ जाती है कि किसको कहाँ कैंडिडेट बनाया गया है। उस मतलब एक दृश्य उत्पन्न करने के लिए, एक विजुअलाइज करने के लिए कि योगी आदित्यनाथ बाहर मुंह लटकाए बैठे थे, वहां उनको एक सूची दे दी गई कि साहब ये ये प्रत्याशी हैं, उनकी कोई सुनी नहीं गई। ठीक है, तमाम तरह की दिक्कतें हर पार्टी के अंदर होती हैं, भारतीय जनता पार्टी में भी हैं। भारतीय जनता पार्टी को मैं कोई दूध की धुली तो मानता नहीं हूँ। डिफरेंसेस होते हैं, एक एक सीट से कई कई लोगों की उम्मीदवारी की दावेदारी होती है, आवेदन आए हुए होते हैं, उनमें से कई तरह की कंसिडरेशन होती हैं, कई तरह की चीज़ें देखी जाती हैं, कितने किस जाति को टिकट देने हैं ये देखा जाता है, कौन विनिंग पोजीशन में है या उसके पास कितनी क्षमता है, कितनी अनुभव है, उसकी छवि कैसी है, किन जातियों को वो रिप्रेजेंट करते हैं, ये सारा कुछ देखा जाता है। एक संतुलन कायम करना होता है, किसी क्षेत्र विशेष में कई तरह के मैसेज देने होते हैं। कई बार टिकट वितरण में गलतियां भी होती हैं, किसी अच्छे कैंडिडेट की जगह किसी खराब कैंडिडेट को भी टिकट दे दिया जाता है। उसके कई दूसरे कारण होते हैं, जो दबे छिपे होते हैं, पर्दे के पीछे से कुछ घटनाएं होती हैं, परिघटनाएं होती हैं, जिनके चलते किसी को टिकट दे दिया जाता है, उस पर चर्चा हो सकती है। लेकिन आप मतलब इस तरह का नैरेटिव गढ़ें और ये शो करने की कोशिश करें कि जैसे योगी आदित्यनाथ का तो पत्ता बस कटने ही वाला है, योगी आदित्यनाथ का तो बस हटाया ही जाने वाला है। मैं इसीलिए बार बार कहता हूँ, अपने प्रोग्राम से भी कहता हूँ कि जो पूरा इकोसिस्टम है ये कहाँ से गवर्न होता है, कहाँ से इनका कंटेंट तैयार किया जाता है। वो जो हुआ हुआ करके जंगल में हाँक लगाई जाती है ना, ये वैसा ही पूरा इकोसिस्टम है। एक ही जगह है जहाँ से इन सबको हाँका जाता है, इन सबको बताया जाता है कि आपको अब ये करना है, इस तरह चिल्लाना है, ये नैरेटिव बनाना है, और वो पूरे का पूरा इनके सबके चैनल खोल के देख लीजिए। और चैनल भी मत खोलिए, इनको सुनिए भी मत, बस इनके थंबनेल देख लीजिए। और उस थंबनेल में किस किस तरह की बातें होती हैं, जरा एक नज़र उस पर मार। वैसे मैं, आपकी तो हिम्मत है कि आप उनको सुन भी लेते हो, मैं नहीं सुनता, मैं इनके किसी के भी कोई वीडियो सुनता ही नहीं, इसलिए मुझे पता ही नहीं कि क्या बकवास कर रहे हैं ये लोग, क्योंकि मुझे पता है कि इन्होंने क्या कहा होगा और किस तरह के नैरेटिव उन्होंने गढ़े होंगे और किस किस तरह की बातें अपने कुतर्कों के पक्ष में गढ़ी होंगी, ये मुझे पता है इनका। मैं इनकी नस नस से वाकिफ हूँ कि ये किस तरह की, किस स्तर पर उतर करके झूठ फैला सकते हैं और किस किस तरह की बातें कर सकते हैं। लेकिन मुझे ताज्जुब इस बात का है कि हमारे और दर्शक, आपके तो दर्शक कम हो सकते हैं, इनके दर्शक कम नहीं होते। इनके तो बिलियंस में और मिलियंस में जो है दर्शक जाते हैं और उनको ये झूठ अच्छा लगता है। उनको लगता है कि यार हम जिसे चाह रहे हैं उनके पक्ष में कुछ लोग तो हैं जो हाका लगाते हैं, कुछ लोग तो हैं जो भले ही झूठ बोल रहे हों लेकिन हमारे मन लगती बात कर रहे हैं, इसलिए इनकी बात सुनो, इनका चैनल प्रमोट करो, इनके इनकी बात जरूर सुनो, इनके व्यूअर्स जरूर बढ़ाओ, इनकी आमदनी कम नहीं होनी चाहिए। तो ये एक नेशनली भी इंटरनेशनली भी एक बहुत बड़ी साजिश चल रही है और ये क्यों चल रही है ये हमसे और आपसे छिपी हुई नहीं है। जो मैंने कहा है कि कोई पार्टी मनभेदों से, मतभेदों से अछूती नहीं है। लीडरशिप क्लैश भी होते हैं कई बार, आगे किसकी दावेदारी बन रही है इसको लेकर के भी कहीं ना कहीं खींचतान होती ही है, पोस्चरिंग और पोजिशनिंग भी होती है, सारी चीजें होती हैं। लेकिन उसको एक बहुत भद्दे तरीके से पेश करना, झूठ बोलना और नैरेटिव गठित करना। अरविंद केजरीवाल ने क्यों कहा था कि योगी आदित्यनाथ को दो महीने बाद हटा देंगे अगर नरेंद्र मोदी प्रधानमंत्री बन गए, और उसके बाद तो वो अमित शाह को छोड़ करके निकल लेंगे और अमित शाह जो है नरे उनको योगी आदित्यनाथ को हटा देंगे।
उस चालबाजी के पीछे एकमात्र कारण ये था कि उस समय जनरल वी के सिंह का टिकट कटा था और गाजियाबाद से अतुल गर्ग को टिकट दिया दिया गया था। कुछ और ठाकुर कैंडिडेट्स को लेकर के थोड़ा सा चल रहा था। ब्रजभूषण शरण सिंह का टिकट अनाउंस नहीं हो रहा था, वो क्यों नहीं हो रहा था ये भी हम सब जानते हैं कि भाई जरा हरियाणा का चुनाव निपट जाए, पश्चिमी उत्तर प्रदेश का निपट जाए, ताकि जो जाट मतदाता हैं, महिला पहलवानों को लेकर के जो थोड़े बहुत सेंटीमेंट जुड़े हुए हैं लोगों के, वो आहत ना हो जाएं। वो सब ठीक है, स्ट्रेटेजी थी। लेकिन इसलिए कि भाई योगी आदित्यनाथ चूंकि राजपूत हैं तो इनके बारे में अफवाह उड़ाओ कि इनको तो दो महीने बाद अमित शाह हटवा देंगे। तो ठाकुर जो पहले से ही थोड़ा सा बिदके हुए थे वी के सिंह का टिकट कटने से, उनमें और गहरी नाराजगी हो, भारतीय जनता पार्टी को और नुकसान हो, उसका असर कहीं-कहीं देखने को मिला और कई सीटें जो हैं भारतीय जनता पार्टी लूज कर गई। केवल उत्तर प्रदेश की बात मैं नहीं कर रहा, दूसरे राज्यों में भी ये नुकसान हुआ। और ये सब साजिशें रची जाती हैं और इन फेक नैरेटिव का समय रहते भारतीय जनता पार्टी की तरफ से मुकाबला ना कर पाना, उनका खंडन नहीं कर पाना, ये बीजेपी की कमजोरी है। उसके नेतृत्व की भी, उसके IT cell की भी, और जो उनके साथ दिखते हैं उनकी भी कमजोरी है। और ये आप बहुत हद तक कामयाब हो जाते हैं उसमें। संविधान बदल दिया जाएगा, आरक्षण छीन लिया जाएगा, खटाखट साढ़े आठ हजार हर महीने की पहली तारीख को आपके अकाउंट में आ जाएंगे, तमाम तरह के मतलब नैरेटिव चलाए गए और वो सिरे चढ़ गए। और ये केवल देश के भीतर बैठे हुए इनके हुआ हुआ करने वालों ने नहीं किया, विदेशों में बैठे हुए लोगों ने भी किया। ऐसी ऐसी लोमड़ी बैठी हुई हैं जिनको देश के बारे में, यहाँ के भूगोल के बारे में, यहाँ की राजनीति के बारे में, यहाँ की सामाजिक आर्थिक व्यवस्था के बारे में नगण्य जानकारी है, और वो कैसे कैसे भद्दे वीडियो बनाते हैं और कितने तथ्यहीन वीडियो बनाते हैं, ये कई बार एक्सपोज हो चुके, लेकिन अपनी हरकतों से बाज नहीं आते हैं, क्योंकि खाद पानी पहुंच रहा है तो एक जमात है। और वो मैं कहना नहीं चाहता, बहुत सारे लोग हैं जो भौंकते रहे हैं कई सालों से, और वो अभी अंबानी के यहाँ जो है पत्तल चाटने के लिए पहुंच गए सारे के सारे। तो वैसे ही है देश के भीतर भी और देश के बाहर भी एक जमात तैयार कर ली गई है जो झूठा नैरेटिव सेट करके, और जो इसके बावजूद मुझे, मैंने पहले भी आपके प्रोग्राम में एक बात कही थी, पता नहीं आपके प्रोग्राम में कही या कहीं और कही है, दस साल मनमोहन सिंह प्रधानमंत्री रहे और दस साल प्रधानमंत्री रहने के बाद उनकी सीटें कितनी रह गई थी? चवालीस। और दस साल ही नरेंद्र मोदी प्रधानमंत्री रहे।
हम्म मेरे ही प्रोग्राम पे कहा था।
इनकी सीटें इनकी सीटें कितनी हैं? 240। तो कांग्रेस को शर्म आनी चाहिए, इस पूरे इकोसिस्टम को शर्म आनी चाहिए। ये जरा तथ्य पर गौर कर लें और फिर अपने अपनी अंतरात्मा से पूछें कि जीता कौन है और हारा कौन है।
सर सर आपने जो बताया वो बिल्कुल बहुत अच्छा है। मैं मैं मतलब बहुत समझने में मदद हुई, लेकिन मैं एक है ना, मेरे अंदर एक मतलब जिज्ञासा जाग उठी। मैं एक टॉपिक दो चीजों को जोड़कर देखने की कोशिश कर रहा हूं और मैं आपके जो ज्ञान और अनुभव है उसके हिसाब से इस परिस्थिति को समझने की कोशिश करूंगा। सर, ट्रंप के ऊपर अभी परसों गोली चली। जब ट्रंप के ऊपर कल गोली चली तो उसके बाद आप आज अगर हम देखते हैं तो बहुत सारी छानबीन हुई, बहुत सारे वीडियोस वायरल हुए जिसमें ट्रंप को एक डेमन की फॉर्म में प्रोजेक्ट किया गया डेमोक्रेट्स के द्वारा। बाइडन शांत रहने वाला, ट्रंप बड़बोला है। ट्रंप अमेरिका की बात करता है, बाइडन घुमा फिरा के बात करता है। वो अब अमेरिका की बात नहीं, वो सबका, वो मतलब सबकी बात जैसे कर रही होते। लेकिन खास बात ये, ट्रंप को कल गोली चली, आज बाइडन कहता है कि भाई ये सारा ट्रंप का ही रायता फैलाया हुआ है, सारी हिंसा ट्रंप कर रहा है। जबकि पिछले वीडियोस एक सीरीज में निकल कर आई कि जिसके अंदर कंसिस्टेंटली डेमोक्रेट्स कह रहे हैं ट्रंप के मुंह पे मुक्का मारो, ट्रंप जहां मिले मारो। सर ऐसे ऐसे वीडियोस बनाए गए जिसमें ट्रंप का पुतला खड़ा कर रखा है और उसे गोली मार रहे हैं। एक लड़की इस तरीके की लिबरल्स फॉर्म में पता नहीं कौन थी, वो ट्रंप की कटी हुई गर्दन जो मतलब पुतला या लेके उसकी कटी हुई गर्दन खून से टपकती हुई वो लेके फोटो खिंचवा रही और कहती है अच्छा हुआ। एक वो ट्वीट इन्हीं के डेमोक्रेट्स की एक कार्यकर्ता का आ रहा है जो ये कह रही है आज इतिहास बनने से बच गया, ट्रंप बच गया, आज कहता है अमेरिका मर गया, और उसके बाद ट्रंप पे ही आरोप लगाना कि तुम्हारी वजह से हुआ है। नफरत इसी तरीके से नफरत फैलाई डेमोक्रेट्स ने और आरोप लगा ट्रंप पे कि ट्रंप ट्रंप ने नफरत फैलाई। एग्जैक्टली इसी सिनारियो को इंडिया में देखा जाए, राहुल गांधी का भी एक बयान है खुले तौर पर, वो ये साफ कहते हुए नजर आ रहे हैं कि जो बेरोजगार युवा हैं मोदी को छह महीने के अंदर दौड़ा दौड़ा के पीटते हुए नजर आएंगे। और इस तरीके का मोदी डेमन है, मोदी डिक्टेटर है, मोदी, मतलब वही नफरत। अच्छा, और नफरत की राजनीति खुद कर रहे हैं और संसद में कह रहे हैं नफरत नफरत नफरत, हिंसा हिंसा हिंसा, और हम बताएंगे अभय मुद्रा।
आप जिस तरीके से कह रहे थे कि मतलब ये नैरेटिव में बीजेपी फेल हो जाती है, ट्रंप भी वहाँ फेल हो रहा है, फ्रांस में ली पेन फेल हो रही है, ब्रिटेन में कंजर्वेटिव्स फेल हो रहे हैं, इनफैक्ट इटली में जॉर्जिया मेलोनी फेल हो रही है। इनसो हिंसा वो करते हैं डेमोक्रेट टाइप के लिबरल्स, और इन पे सारी हिंसा का आरोप थोप के इनको कहते हैं कि तुम ही हिंसक हो, और एक बड़ा सेक्शन मान भी जाता है। सर मेरा सवाल ये है, ये जो राष्ट्रवादी पूरी दुनिया में ये कहाँ फेल हो जाते हैं, क्योंकि पूरी दुनिया में मुझे एक जैसा ट्रेंड नजर आता है। सर
देखिए, जिस मीडिया की आप बात कर रहे हैं, जिस सोशल मीडिया की आप बात कर रहे हैं, उन पर वर्चस्व किनका है?
लिबरल्स का।
वर्चस्व वर्चस्व तो इन्हीं का है ना जिनको लिबरल कहा जाता है, जिनको लिबरल कहा नहीं जाना चाहिए।
हम्म।
ये लिबरल हैं भी नहीं, ये तो हिंसावादी हैं, ये तो प्रतिक्रियावादी।
अच्छा सर, एक चीज मैं आपसे पूछूँगा, इसमें थोड़ा सा रोकूँगा, मुझे माफ कीजिएगा। बड़े शातिर तरीके से इन्होंने राष्ट्रवादियों के लिए टर्म्स गढ़ रखी है नाजी और फासिस्ट, और अपने लिए एक टर्म गढ़ रखी है लिबरल। जब मैंने भी पहली बार ये लिबरल शब्द पढ़ा तो मैं खुद कंफ्यूज था। जब यूपीएससी की तैयारी कर रहे थे तो बड़े दिनों तक मैं भी लिबरल लिबरल बड़ा अच्छा शब्द समझता था। आज इनकी राजनीति समझ में आई। तो ये शब्दावली के गढ़ने के ऊपर भी थोड़ा सा बता दीजिएगा।
नहीं नहीं, नाजी कौन था? ये हिटलर कौन सी पार्टी के नेता थे और वो किस विचारधारा से प्रभावित थे? तो हिटलर मतलब कम्युनिस्ट, उसी विचारधारा के। तो आप नाजी और हिटलर नरेंद्र मोदी को कैसे कह सकते हैं? मतलब राइट विंग को कैसे कह सकते हैं? तो ये इसी इसीलिए मैं कह रहा हूँ कि ये जो सोशल मीडिया को संचालित कर रहे हैं, ये जो मेन स्ट्रीम मीडिया में बैठे हैं, बीबीसी ले लीजिए, अल जजीरा ले लीजिए, Washington Post, New York Times, जितना भी पश्चिम का मीडिया है, आपको क्या लगता है ये इसी समय ट्रंप के खिलाफ इस तरह का जहर उगला जा रहा है और जो हुआ है उसको नकार करके ट्रंप की ही ये एक साजिश बताई जा रही है चुनाव जीतने के लिए?
सर
जब ट्रंप राष्ट्रपति थे उस समय वहाँ के मीडिया ने कोई कसर छोड़ रखी थी क्या? ट्रंप के खिलाफ उनकी मान मर्दन करने में कोई कसर बाकी? जिस तरीके से डोनाल्ड ट्रंप ने वहाँ के मीडिया का बाइकॉट कर रखा था, पिछले दस साल में लगभग वैसा ही बाइकॉट नरेंद्र मोदी ने अघोषित रूप से मीडिया का किया हुआ है। कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं करते हैं ये नरेंद्र मोदी, क्योंकि गुजरात को लेकर के गोधरा कांड के बाद जो प्रतिक्रिया में गुजरात में दंगे हुए, उसको लेकर के जिस तरह से देश के भीतर देश के बाहर, याद करिए ना हरिमोहन जी, आप तो इतने अनुभवी हैं और बहुत एकेडमिक आपका कैरियर है।
उस समय क्या एक बहुत गंदी हरकत की गई थी, सड़सठ एमपी के सिग्नेचर करा करके बराक ओबामा को भेजे गए थे।
यस सर, वीजा कैंसिल करवाने के लिए।
कि गुजरात के मुख्यमंत्री को गुजरात के मुख्यमंत्री को आप वीजा ना दें। और फिर उसी ओबामा ने व्हाइट हाउस के बाहर लाल कालीन बिछा करके नरेंद्र मोदी का स्वागत किया था। दोनों पति पत्नी बाहर खड़े हुए थे। ये डेमोक्रेसी की ताकत है, ये हमारे लोकतंत्र की ताकत है। और आप साजिश रचते रहिए जितनी आपको रचनी है, आप फेक नैरेटिव बनाते रहिए। अभी भी आप चाहे जितनी साजिशें रचो, लेकिन भारत हो या अमेरिका हो, वो जब समय आता है तो वो सही फैसला करने में सक्षम है। और लोगों के बारे में कहा जाता है जी वो स्मृति दोष के शिकार हैं, पर इतनी आसानी से लोग चीज़ें भूलते भी नहीं हैं। और आजकल तो चूँकि सोशल मीडिया का ज़माना है और आप आप जैसे और हमारे जैसे लोग भी अब तो आ गए हैं मैदान में कि भाई आ जाओ। हम भी लोगों को याद दिलाते हैं कि आपके धतकर्म कौन-कौन से हैं, आपने कौन-कौन से पाप कर रखे हैं, आपने कब-कब लोकतंत्र की और संविधान की हत्या की है, तो हम भी बताते हैं। तो इसलिए लोगों को पता लग जाता है, लोग जागरूक हो जाते हैं, फिर वो विवेक का इस्तेमाल करते हुए सही और गलत की पहचान करके फैसला लेते हैं। ये जो घटना हुई है स्पेशली डोनाल्ड ट्रंप वाली, आपको क्या लगता है? केरोसिन केवल भारत में छिड़का गया है क्या? हर जगह छिड़का गया है।
मैं यही सुनना चाहता था।
शिंजो अबे की हत्या हुई है जापान में, कई दूसरे देशों में भी हत्याएँ हुई हैं।
एग्जैक्टली।
अभी फ्रांस में क्या हुआ है? फ्रांस में जब राइट विंग की शुरुआती बढ़त दिखाई दी तो आगजनी हो गई, तोड़फोड़ हो गई, दंगे हो गए, लोगों को लूटा गया, मारा गया।
लेकिन
वही अपने देश में होने वाला था हरिमोहन जी।
यस सर,
मतदान के, मतगणना के एक दिन पहले अपने कार्यकर्ताओं को कहा गया था कि अपने अपने दफ्तरों में पहुँच जाइए। एक पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष ने कहा था कि लाठियों और बल्लम के साथ अपने दफ्तर में पहुँच जाइए, समाजवादी पार्टी के। कांग्रेस पार्टी ने अपने कार्यकर्ताओं को कहा था कि आप कांग्रेस ऑफिसेज में पहुंचिए। अगर 400 पार के पास भी पहुँचती भारतीय जनता पार्टी और एनडीए, तो आपको फ्रांस जैसे हालात यहाँ भी देखने को मिलते। ये केरोसिन छिड़कने, ये केरोसिन ऐसे नहीं छिड़का जाता कि आपने किसी डीलर के यहाँ जाकर के कनस्तर भरवाए और सड़कों पर, दुकानों पर छिड़क दिया। ये जो जहरीली विचारधारा है, ये जो झूठा नैरेटिव है, ये जो फेक नैरेटिव बनाने वाली और उसको प्रसारित प्रचारित करने वाली जो एक अदृश्य या दृश्य सेना तैयार की गई है, जो देश के भीतर भी है और देश के बाहर भी है, यही इन लोगों से ये काम करवा रहे हैं। इतना जहर भर दो युवाओं के मनों में, बेरोजगारी है जी, महंगाई है जी, ये अत्याचार हो रहा है जी, वो अत्याचार हो रहा है जी, आरक्षण छीन लिया जाएगा, संविधान खत्म कर दिया जाएगा, ये तीसरी बार बन गए या दूसरी बार बन गए तो आगे से चुनाव ही नहीं होंगे। ये सब चीजें और जो डोनाल्ड ट्रंप के साथ हुआ है, ये तो जनवरी 2020 में 2022 में वहाँ फिरोजपुर के रास्ते में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के साथ भी हुआ था पंजाब में।
हम्म।
उन, उनको भी तो घेर लिया गया था। उनको भी तो ओवर ब्रिज पर 20 मिनट 22 मिनट तक खड़ा रखा गया था। अगर वो वहाँ से वापस भटिंडा आकर के दिल्ली का प्लेन नहीं पकड़ते तो पता नहीं क्या हो जाता। वहाँ से पाकिस्तान की सीमा 20 22 25 किलोमीटर की दूरी पर ही तो थी। तो ये कितना बड़ा खतरा है, ये समझने की ज़रूरत है।
फायरिंग रेंज
और इसलिए मैं कई बार कहता हूँ कि जो भी देश से प्रेम करते हैं, जो भी राष्ट्रवादी हैं, उनकी जिम्मेदारियाँ और ज़्यादा बढ़ जाती हैं। और ये जो फेक नैरेटिव फैलाए जाते हैं, एक माहौल बनाया जाता है कि लोग भ्रमित हो जाएं और उसमें आकर के जो है अपना मन बदल लें, ये सब जानबूझ करके और बहुत साजिशपूर्ण तरीके से, नियोजित तरीके से किया जा रहा है।
सर बिल्कुल जिस तरीके से आपने समझाया, और ये लिटरली ऐसा ही चल रहा है नियोजित तरीके से, पूरी ऑर्गेनाइज्ड मैनर में सब तरीके, मतलब हर चीज को हैंडल किया जा रहा है, यूनिवर्सिटीज से लेकर मीडिया से लेकर सोशल मीडिया से लेकर हर जगह पर इनके एजेंट्स बैठे हुए हैं जिनको लगातार पैसे पहुंच रहे हैं, न्यूज क्लिक से लेकर हर मामले में अगर आप देखेंगे। और बिल्कुल सही कहा सर ने कि इनके व्यूज मिलियंस में रोज होते हैं और हम लोग कुछ हजार व्यूज के लिए भी तरस रहे होते हैं, क्योंकि हमारे, और अभी यूट्यूब के ऊपर भी आरोप है कि भाई उसके भी कुछ कर्मचारी एल्गोरिथम के साथ छेड़छाड़ कर रहे थे, और लिटरली ऐसा देखा भी गया कि जितने राष्ट्रवादी चैनल है उनकी गर्दन दबा रखी थी, उनके व्यूज नहीं आ रहे थे, और जो देश तोड़ने की बात करने वाले या सरकार का को पलटने की बात करने वाले थे वो एक बार में तीन महीने के अंदर दस मिलियन सब्सक्राइबर्स बढ़ाकर जाते हैं, और व्यूज का तो कहना ही क्या। खैर सर, जो भी था, मैं इसमें एक दो चीजों को कनेक्ट करने की कोशिश करूंगा और इसी के साथ मैं आज अपना वीडियो वो ये डिस्कशन यही रोकूंगा और बहुत माफी चाहूंगा, एक मैंने आपका समय ज्यादा ले लिया थोड़ा सा, कि जिस तरीके से ट्रंप पे गोली चली और मुद्दा बना के तेरी वजह से हुआ है, तुमने मामले को नहीं हैंडल किया, इसलिए लोगों में तुम्हारे खिलाफ गुस्सा है। यही एग्जैक्टली यही सीन प्रधानमंत्री मोदी जब फिरोजपुर में थे और वहां से बठिंडा आए थे और बठिंडा में एक पुलिसकर्मी को कह के आए थे कि अपने मुख्यमंत्री को कह देना एक संदेश कि मैं दिल्ली जा रहा हूं जिंदा बच के और जो भी एक्स वाई जेड।
बहुत स्मार्ट तरीके से, जिस तरीके से वहां बाइडन ने ट्रंप को ही उल्टा फंसाने की कोशिश करी कि तेरी वजह से हुआ है, यहां किसी ने इस चीज पर डिस्कशन नहीं होने दी कि मोदी जी को दुश्मन देश की फायरिंग रेंज में 20 मिनट खड़े रखा गया, बल्कि मुद्दा यह बनाया कि मोदी जी ने नैतिकता तार तार कर दी, उस सिपाही को मैसेज देके आने की क्या जरूरत थी, ये तो मोदी जी ने गिरी हुई बात कर दी। ये स्मार्टनेस को समझने की जरूरत है। हम जिस तरीके से फैलाया जाता है और गुनहगार भी, कातिल भी वही, और जिसे कहते हैं कि वो मतलब कत्ल भी वही करते हैं और सजा भी वही देते हैं, शोर भी वही मचाते हैं, आरोपी जिसका कत्ल हुआ उसी को बना देते हैं। इसी के साथ आज का डिस्कशन यही। सर आपका बहुत बहुत शुक्रिया जिस तरीके से आपने टाइम दिया, बहुत बहुत thank you सर, और समझाए में मजा आ गया, एक्सपीरियंस यहाँ बोलता है।
नमस्कार।
Thank you sir.
Thank you, thank you.